Hey guys, welcome back to krstudyadda. So कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा नया टॉपिक लेकर के आई हूँ। I hope आप लोग को वैसे भी थंबनेल से काफ़ी चीज़ें पता चल गई होंगी। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ncl या फिर कोल इंडिया की किसी भी सब्सिडरी कंपनी में सैलरी के अलावा और कौन-कौन सी अन्य सुविधाएं मिलती हैं जो आपको ज्वाइनिंग करने से लेकर के रिटायरमेंट के बाद तक मिलती हैं। इनफैक्ट अगर मैं बोलूँ तो एम्प्लॉयज़ के साथ साथ उनकी फैमिली को भी ये सारे बेनिफिट मिलते हैं जो सैलरी के अलावा होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने प्रॉबेबली सारी जो अन्य सुविधाएं हैं उनको कंसीडर करने की कोशिश की है, फिर भी अगर मेरे से कोई भी ऐसी सुविधा छूट जाए जो मैं नहीं बता पा रही हूँ और अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे भी बताएं। मेरे साथ साथ और भी लोगों को आप अवेयर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो पहला बेनिफिट मिलता है वो कहलाता है वर्कमैन्स कंपनसेशन बेनिफिट। मतलब कि ड्यूटी के दौरान जब भी अगर आप ncl के एम्प्लॉयज़ हैं, आप वहाँ पर वर्क कर रहे हैं, तो उस दौरान अगर आपको चोट लगती है या कुछ भी हो जाने पर आपको कंपनसेशन दिया जाता है। ये डिपेंड करता है कि आपकी इंजरी कितनी है, मतलब कोई फिक्स अमाउंट नहीं दिया जाता है। ये माइनर इंजरी और मेजर इंजरी पर डिपेंड करता है, वो कि कौन सी इंजरी हुई है उसके अकॉर्डिंग ही आपको कंपनसेशन दिया जाता है। और ये जो कंपनसेशन होता है वो हर एक पाँच साल में ये रिवाइज होता रहता है। सेकंड बेनिफिट की अगर मैं बात करूं तो ये कहलाता है payment of monthly monetary compensation to dependent. ठीक है, इसका ये मतलब होता है कि ड्यूटी के दौरान यदि किसी की एम्प्लॉयज़ की मृत्यु हो जाती है तो उसके जो डिपेंडेंट डिपेंडेंट होते हैं तो उनको नौकरी दी जाती है, अगर वो नौकरी करना चाहते हैं तो। नहीं करना चाहते हैं तो उनको सर्वाइवल के लिए उनको मंथली भी पेमेंट किया जाता है। ये उन पर डिपेंड करता है कि वो क्या करना चाहते हैं। नेक्स्ट बेनिफिट होता है जिसे हम ग्रेचुटी बोलते हैं या फिर प्लस पेंशन की भी मैं यहाँ पर बात करूँगी जो बेनिफिट में ही आता है। तो ग्रेचुटी में क्या होता है कि रिटायरमेंट के समय ये मिलती है, एक लमसम अमाउंट मिलता है। अब आजकल तो बीस लाख रुपए मिलने लग गए हैं, जो कुछ ही साल पहले चेंज हुआ नहीं, पहले दस लाख रुपए तक मिलते थे। आगे हो सकता है चीज़ें और भी इसमें चेंज हो जाएंगी क्योंकि ये कोई फिक्स नहीं रहता, ये घटता बढ़ता रहता है। अगर मैं पेंशन की बात करती हूँ तो ये जो मंथली जो कट होता है आपका सैलरी में, ऑलमोस्ट अगर अभी की बात करूँ तो सेवन परसेंट कट हो रहा है। तो यही एक यही फंड होता है जो वापस मतलब लास्ट में जा कर के जमा हो जाता है, वही मिलता है। ठीक है, और अगर पेंशन किस बेस में मिलती है तो लास्ट जब आप रिटायरमेंट होने वाले होते हैं उसके लास्ट टेन मंथ का जो बेसिक होता है प्लस डीए, इन दोनों चीज़ों का एवरेज निकाल करके उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट मिलता है। और ये जो अमाउंट होता है ना, पेंशन का अमाउंट जो होता है, ये फिक्स रहता है। मतलब ऐसा नहीं होगा कि आपको रिटायरमेंट के दो साल तक कुछ और अमाउंट मिलेगा या दो साल के बाद कुछ और अमाउंट मिलेगा, तो ये एक फिक्स हो जाता है। लाइक अगर मैं बोलूँ तो अगर आपको पच्चीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये आपको मंथली मिलेंगे। नेक्स्ट बेनिफिट होता है contributory post retirement medical benefit. मतलब कि जब आप ड्यूटी करते हैं तो जो आपकी सैलरी स्लिप होती है उसमें एक अमाउंट कट होता है, आपके ड्यूटी पीरियड में सैलरी से कुछ अमाउंट कट होता है जो कि आफ्टर रिटायरमेंट आपको मिलता है, मेडिकल फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाती है। मतलब अभी तो ठीक है, अभी आपको मेडिकल फैसिलिटी तो प्रोवाइड करते हैं, रिटायरमेंट के बाद भी मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है।
नेक्स्ट बेनिफिट की अगर मैं बात करूँ तो transport subsidy plus conveyance reimbursement जो होता है, इसमें क्या होता है, ट्रांसपोर्ट सब्सिडी का मतलब होता है कि आपको twenty three rupees per day मिलेगा, ठीक है। अगर आप कोई और व्हीकल यूज़ करते हैं तो, मतलब अगर आपका खुद का व्हीकल नहीं है तब आपको ट्रांसपोर्ट सब्सिडी दी जाती है। अगर आपका खुद का व्हीकल होता है तब आपको कन्वेंस रीइम्बर्समेंट मिलता है जो आपको फिफ्टी रुपीज़ पर डे मिलता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, उसमें आपका खुद का व्हीकल होना चाहिए और आपका लाइसेंस भी खुद का होना चाहिए, ठीक है। और जो इन दोनों में से आपको एक ही चीज़ मिलेगी। अगर आपके पास खुद का व्हीकल है तो आपको फिफ्टी रुपीज़ मिलेंगे, खुद का व्हीकल नहीं है अगर आप अदर ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हो आपको twenty three rupees per day मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट बेनिफिट की बात करते हैं तो नाइट शिफ्ट अलाउंसेस होते हैं, जो कि आपको अगर आप नाइट शिफ्ट में ड्यूटी करते हो, नाइट शिफ्ट ड्यूटी करने का मतलब होता है रात को दस बजे के बाद जो एम्प्लॉयज़ जितने भी दिन ड्यूटी करते हैं तो उनको thirty five rupees per day के हिसाब से कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट दिया जाता है, उसे बोला जाता है नाइट शिफ्ट अलाउंसेस, ठीक है। नेक्स्ट होता है आपका प्रॉफिट शेयर। प्रॉफिट शेयर का मतलब होता है कि क्या होता है कि जो कंपनी होती है वो एक साल में जितना भी प्रॉफिट गेन करती है उसका एक परसेंट एम्प्लॉयज़ को दिया जाता है अगर वहाँ का सीएमडी चाहे तो, ठीक है। ये लगभग लगभग अगर मैं बोलूँ तो पंद्रह से बीस हज़ार रुपये मिलता है पर एम्प्लॉयज़, ठीक है। तो ये होता है प्रॉफिट शेयर। नेक्स्ट बेनिफिट की अगर बात करूँ तो बोनस जो होता है वो नेक्स्ट बेनिफिट में आता है। ये आपको ईयरली पेमेंट होता है, ठीक है, मतलब कि साल में एक ही बार पेमेंट होता है और ये हमेशा मोस्टली दुर्गा पूजा से पहले मिलता है। लगभग अगर मैं इस अमाउंट की बात करूँ तो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ मिलता है। ये घटता बढ़ता रहता है, कोई फिक्स अमाउंट नहीं होता है। ये लगभग सिक्सटी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड कभी कभी मिलता है, ठीक है। तो मतलब ये हर दुर्गा पूजा के पहले साल में एक बार जरूर मिलता है, ये आपका बोनस कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो L T C plus national holiday. L T C का मतलब होता है लीव ट्रेवल कंसेशन, ठीक है। ये जो होता है अगर मैं इसकी बात करूं तो ये आपको चार साल में एक बार, एलटीसी की बात कर रही हूं तो ये चार साल में एक बार मिलता है, ठीक है। होम मतलब अगर आपको होम विजिट करना है, आपको घर जाना है तो उसके लिए आपको आठ हज़ार रुपये मिलते हैं चार साल में एक बार, ठीक है। और अगर आपको भारत भ्रमण में जाना है, कहीं घूमने जाना है तो उसके लिए आपको ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ मिलते हैं। अब ये जो दोनों अमाउंट होता है ना वो आप एक ही साल में दोनों अमाउंट नहीं ले सकते, मतलब चार साल में आप अलग अलग ईयर में दोनों अमाउंट ले सकते हैं, ठीक है। और नेशनल हॉलीडेज़ की अगर मैं बात करूँ तो नेशनल हॉलीडे जो होते हैं वो लगभग एट हॉलीडेज़ होते हैं। इनका जो पेमेंट होता है ना वो तीन गुना होता है। अगर आपको कंपनी इन हॉलीडेज़ में बुलाती है तो आपको तीन गुना पेमेंट किया जाता है। लाइक अगर मैं बात करूँ तो जैसे फर्स्ट में जो अभी अभी निकला है लेबर डे, उस दिन का जो भी एम्प्लॉयज़ गए होंगे उनको तीन गुना उस दिन का पेमेंट मिला होगा। नेक्स्ट होता है मेडिकल फैसिलिटी। तो मेडिकल फैसिलिटी आपको मिलती है, आपके साथ साथ आपकी फैमिली को मिलती है, मतलब आपके बीवी बच्चों को मिलेगी, ठीक है। अगर आपके मम्मी पापा आप पे डिपेंडेंट है तो उनको भी वो मेडिकल फैसिलिटी दी जाती है।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो इलेक्ट्रिसिटी प्लस वाटर सप्लाई, जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो लोग बोलते हैं कि अरे जो एम्प्लॉयज़ ncl में होते हैं या कोल इंडिया में वर्क करते हैं उनको इलेक्ट्रिसिटी फ्री मिलती है। ऐसा कहना गलत है, इलेक्ट्रिसिटी फ्री नहीं मिलती है। आपका जो भी बेसिक होता है उसका एक परसेंट चार्ज कट होता है आपकी इलेक्ट्रिसिटी के लिए। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आपको उसमें कोई भी बाउंडेशन नहीं रहती है, आप चाहे जितना भी चलाएँ जितना भी खर्च कर लें इलेक्ट्रिसिटी, लेकिन आपका सिर्फ एक ही परसेंट उसमें से कट होगा, ठीक है। वाटर सप्लाई की बात करूँ तो वाटर सप्लाई आपको फ्री रहती है, वो आपको ट्वेंटी फोर आवर्स मिलती है, उसमें कोई भी कहीं भी कटौती नहीं की जाती। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं बेनिफिट की तो स्कूल फीस या school bus plus higher education की अगर मैं बात करूं तो हर प्रोजेक्ट में एक डीएवी स्कूल होता है, कहीं बहुत सारी जगह में डीपीएस स्कूल भी होता है। तो क्या होता है, यहाँ की जो फीस होती है वो काफ़ी हाई होती है, तो जो नॉर्मल स्टूडेंट की जो फीस होती है वो तो हाई होती है, बट अगर आप ncl के एम्प्लॉयज़ हैं या कोल इंडिया के एम्प्लॉयज़ हैं तो आपको क्या होता है, कुछ सब्सिडी मिलती है, ठीक है। यहाँ पे जो बस चार्जेस होते हैं उसमें भी आपको बहुत सारा कंसेशन मिल जाता है। प्लस अगर मैं बात करूँ तो हायर एजुकेशन का मतलब होता है ग्रेजुएशन के बाद अगर जब मान लीजिए आप इंजीनियरिंग करने के लिए गए, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, कुछ भी मिला है, तो क्या होता है कि वहाँ की जो ट्यूशन फीस होती है ना वो भी यही लोग मतलब इन्हीं लोगों के द्वारा दी जाती है। प्लस हॉस्टल फीस भी जो होती है वो इन्हीं लोगों के द्वारा दी जाती है, तो ये फैसिलिटी भी आपको प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो हॉलीडेज़ होम्स की मैं बात करूँगी। ये काफ़ी कम लोगों को पता होता है कि क्या होता है कि कुछ जगहों पर, हर एक जगह पर नहीं बोल रही हूँ, कुछ जगहों पर जिनका टाई अप कोल इंडिया के साथ होता है, तो अगर आप वहाँ पर जाकर रुकते हैं, मतलब वहाँ के होटल्स का यूज़ करते हैं, वहाँ के रूम्स का यूज़ करते हैं, लेकिन आपके पास अप्रूवल होना चाहिए कि आप एम्प्लॉई हैं कोल इंडिया के और आपको वहाँ पर ठहरने के लिए बोला गया है, तो फिर क्या होता है यहाँ के फिर रूम के चार्जेस कितने भी हों, अगर उनका टाई अप कोल इंडिया के साथ है तो आपको one fifty to two hundred rupees per day के हिसाब से चार्ज देना पड़ेगा, जो कि काफ़ी कम होता है। ये एक और एक्स्ट्रा बेनिफिट होता है जो आपको दिया जाता है। नेक्स्ट होता है attendance bonus plus over time. हम दोनों की अलग अलग बात करेंगे। तो अगर मैं अटेंडेंस बोनस की बात करती हूँ तो ये आपको बेसिक का टेन परसेंट दिया जाता है पर मंथ, लेकिन आपको कैलकुलेट कब होता है, पर मंथ, ठीक है, आपके बेसिक का टेन परसेंट, लेकिन मिलता कब है आपको, हर तीन महीने के बाद, मतलब क्वार्टरली में आपका ये ऐड होता है, लेकिन आपको जो कैलकुलेट होता है वो पर मंथ टेन परसेंट होता है बेसिक का, ठीक है। अगर मैं ओवर टाइम की बात करती हूँ तो ओवर टाइम में किसी को भी डाउट नहीं होगा, क्योंकि ओवर टाइम में क्या होता है कि आप जितने भी घंटे काम करते हो उसका आपको डबल पेमेंट मिलता है। मतलब अगर मैं बोलूँ कि आप दस घंटे आपने एक्स्ट्रा ओवर टाइम किया है तो आपको बीस घंटे का पेमेंट किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करती हूँ तो नेक्स्ट बेनिफिट जो होता है वो होता है क्वार्टर्स प्लस एलपीजी, ठीक है। तो एल क्वार्टर्स जो होते हैं वो भी सबको सेपरेट दिए जाते हैं। हो सकता है आपने जब न्यू ज्वाइनिंग की हो तो आपको एक से दो साल लग जाए सेपरेट क्वार्टर्स में मिलने में, क्योंकि पहले स्टार्टिंग में क्या होता है, अगर आप बैचलर होते हो ना तो आपको इकट्ठे क्वार्टर दिए जाते हैं, ठीक है, मतलब एक ग्रुप में दिए जाते हैं, फिर धीरे धीरे आपको सेपरेट दिया जाता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो अगर कोई डंपर ऑपरेटर है या मतलब मिनिमम जॉब की बात करूँ तो सबसे पहला जो क्वार्टर मिलता है वो होता है एम टाइप, जिसको माइनस भी बोलते हैं। फिर उसके बाद आपको क्वार्टर्स आपके बढ़ते हैं, कैसे ए बी सी करके आता है, ठीक है। एलपीजी की बात करूँ तो आपको हर एक महीने एक सिलेंडर दिया जाता है जो एकदम फ्री होता है। जो सिलेंडर होता है वो जो एलपीजी होती है वो डीआर के एम्प्लॉयज़ हो या एमआर के एम्प्लॉयज़ हो, दोनों को एक ही दिया जाता है। मतलब मंथ में आपको एक ही सिलेंडर दिया जाता है। इसका कोई भी जो कॉस्ट होता है वो आपसे कोई भी चार्जेस इसके नहीं लिए जाते हैं। तो तो ये थी आपको वो सारी सुविधाएँ जो आपको सैलरी के अलावा जो बेनिफिट्स मिलते हैं, ये सारे जो भी बेनिफिट्स थे वो सारे I hope मैंने कंसीडर किए हैं। फिर भी अगर मुझसे कुछ रह गए होंगे तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ज़रूर अपने सजेशन शेयर कर सकते हैं कि ये भी एक है जो मिलता है, ठीक है। तो चलिए, मुझे लगा कि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव था ये आप लोगों को बताना। अगर आप लोग ज्वाइनिंग में जाना चाहते हैं या जो लोग अभी इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनको भी पता होना चाहिए कि भाई हमको क्या-क्या सुविधाएँ मिल सकती हैं। इससे क्या होता है, मोटिवेशन मिलता है कि यार ये चीज़ भी मिलेगी, ये चीज़ भी मिलेगी, तो उससे एक पढ़ाई में भी काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और जॉब के लिए भी हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए फिर, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और लाइक करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो अच्छा लगा है, कौन सा पार्ट आपको बहुत अच्छा लगा है, मतलब कौन सा बेनिफिट आपको बहुत अच्छा लगा है, वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और एक्स और जो भी चीज़ें आप मुझसे जानना चाहते हैं ncl के बारे में, कोल इंडिया के बारे में, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं कि क्या है। और अगर मैं बात करूं तो जो प्रॉब्ली जो मोस्टली क्वेश्चंस आते हैं टेक्नीशियन और एच ई एम की जॉब के लिए कि मतलब जो प्रोसेसिंग उसकी सिलेक्शन की चल रही है उसकी कब तक आगे बढ़ेगी, तो अभी जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो 50% है, इसलिए मैं अभी कुछ भी नहीं बोल सकती हूँ। काफ़ी जल्दी चीज़ों को आगे बढ़ाया जाएगा और काफ़ी जल्दी उस पर एक नेक्स्ट वीडियो भी आपको मिलेगा देखने को। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ncl से या कोल इंडिया से जुड़ी हुई छोटी से छोटी अपडेट भी यहाँ पर आपको ज़रूर दी जाएगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी कर दें। Thank you for watching.